नश्कार दोस्तों जसी क्रश्णा कैसे हैं आप सब दोस्तों बहुत ही बढ़िया एक चीज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ यह है शुदर्शन सालीग्राम सालीग्राम के बारे में तो आप सभी लोग जानते होंगे देखिए इसका जो पत्थर है बहुत ही सुन्दर है जैसे कुंडलीनी शक्ती बैठी हो जैसे कोई साथ कुंडलीनी वार करके बैठा हो ऐसे इसकी बनावट है भगवान विश्णु के शुदर्शन की सबसे बड़ी महिमा तो यह है कि शुदर्शन अगर आपके घर में भी रखा है जहां पर भी भगवान विश्णु की स्थापना की जाती है वहां पर सुदर्शन चक्रक की स्थापना की ही जाती है इसकी स्थापना करने से पुजा इस्थान में सत्रूं पर आसानी से विजय प्राप्त होती है जल्दी से कोई रोग नहीं लगता घर में नेगेटिविटी नहीं आती और पैसों के मामले में गजब की किस्मत चमप उठती है मैं आपको इसके दोनों ही हिस्से दिखा दूँ लोग इसका लौकेट बना करके भी पहनते हैं इसके लिए इसका लौकेट बनवा दिया है आप देख सकते हैं अगर आप चाहें तो पूजा करने के बाद जिसे आपने नारान कवच किया है इसको रख करके आप नारान कवच करें और उसके बाद में आप इसको धारन कर लें हमारे यांसे अगर आप इसको मंगवाते हैं तो अल्रेडी ये करंठ करके ही नारायन कवच का पार्ट करने के बाद ही ये आप तक पहुंचाए जाएंगे तो अगर आप चाहें तो इसे और्डर कर सकते हैं बहुत बढ़िया चीज़े जैसी क्रिश्णा